मोदी सरकार 50 साल पुराने कानून में संशोधन करने जा रही है। इसके लिए लोकसभा में बिल पेश किया जा चुका है। गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने बुधवार को रजिस्ट्रेशन ऑफ बर्थ ऐंड डेथ अमेंडमेंट बिल 2023 पेश किया। इस बिल में क्या-क्या प्रावधान है और इसमें आपको कैसे फायदा होगा, देखते हैं रिपोर्ट में।
केंद्र की मोदी सरकार ने लोकसभा में एक नया बिल पेश किया। इस बिल के कानून बनने के बाद बर्थ सर्टिफिकेट को सिंगल डॉक्यूमेंट की तरह इस्तेमाल किया जा सकेगा। बर्थ और डेथ सर्टिफिकेट का डिजिटली रजिस्ट्रेशन किया जाएगा। बिल में प्रावधान है कि रजिस्टर्ड जन्म और मृत्यु का राष्ट्रीय और राज्य स्तर पर डेटाबेस तैयार किया जाएगा। बिल के कानून बन जाने पर शैक्षणिक संस्थाओं में दाखिले, ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने, वोटर लिस्ट तैयार करने, केंद्र या राज्य सरकार में पदों पर नियुक्ति के लिए बर्थ सर्टिफिकेट को सिंगल डॉक्यूमेंट के रूप में यूज किया जा सकेगा। इस बिल के तहत रजिस्ट्रार को बर्थ और डेथ का फ्री में रजिस्ट्रेशन करना होगा। इसका सर्टिफिकेट सात दिन के भीतर संबंधित व्यक्ति को देना होगा। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने लोकसभा में रजिस्ट्रेशन ऑफ बर्थ ऐंड डेथ बिल 2023 पेश किया। ये बिल उन्नीस के रजिस्ट्रेशन ऑफ बर्थ ऐंड डेथ कानून को संशोधित करेगा। प्रस्तावित बिल में जन्म और मृत्यु के डिजिटल रजिस्ट्रेशन का प्रावधान किया जाएगा। हालांकि कांग्रेस सांसद मनीष तिवारी ने इस बिल का विरोध किया। उन्होंने दावा किया है कि इससे निजता के अधिकारी का उल्लंघन होगा। Bureau report, G.